क्या The Kerala Story का uncut version होगा OTT पर stream? क्या फिल्म को अपने डिजिटल रिलीज से पहले फिर से किया गया sensor? The Kerala Story अब OTT पर होने जा रही है stream. अधा शर्मा स्टारर The Kerala Story एक बार फिर आई है सुर्कियों में. ये फिल्म 5th May 2023 को थेटर्स में रिलीज हुई थी. जिसे लेकर जबर्दस कॉंट्रोवर्सी भी हुई. लेकिन अब फाइनली एक पॉपलर OTT प्लाटफॉर्म अपने डिजिटल स्ट्रीमिंग के लिए तयार है. जी हाँ, The Kerala Story 16th February को stream होगी. जिसे लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है. रिपोर्ट्स के मुताबिक, फिल्म को इसके डिजिटल स्ट्रीमिंग से पहले फिर से किया गया है सेंसर. कहा ये भी जा रहा है कि फिल्म OTT पर आने से पहले रिएडिट होगा. दो, इस पर अभी कोई कॉई कॉन्फरमेशन नहीं आया है. आपको बता दे, The Kerala Story A Certificate के साथ थेटर्स में रिलीस हुई थी. रिपोर्टिडली, फिल्म में दस सीन्स को सेंसर बोर्ड ने कट किया था. पर अब चब फिल्म OTT पर आ रही है, तो क्या इसका uncut version audience को देखने मिलेगा? वैसे पास्ट में, we have seen a few movies releasing on OTT as the extended cut version. ऐसे में क्या The Kerala Story अपने थेटरिकल फॉर्म में OTT पर रिलीस होगी? या फिर इसमें कोई change होगा? ये देखना interesting होगा. इस फिल्म में अदार शर्मा के अलावा, योगीता बिहानी, सोन्या बलानी, सिधी इदनानी भी pivotal रोल में थी. सुदिपतो सेन की direction में बनी इस फिल्म ने लगबग 300 करोर प्लस का box office collection किया था. जबकि फिल्म का budget पंदरा से लेके 20 करोर का था. सो फिल्म एक huge success के रूप में उबरी. और controversy के बावजूद, ज्यादा से ज्यादा audience को थेटर्स में attract किया. अब फैंस की नस्रिल फिल्म की OTT रिलीस पर है. Now we have to see whether we get to see the uncut version or the edited version of the Kerala story. कि आद के रह कर दोय कि अधिका in ND ísot Как उיתי lik से लेके 20 कि है पिल्म काask singing. झाल